नमस्कार दोस्तों, मैं हूं पूनम। स्वागत है आप लोगों का आपके अपने हेल्थ चैनल पर। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूं कि दूध में जब हम मखाना और khaskhas को मिलाकर पीते हैं तो उसके कौन कौन से हेल्थ बेनिफिट्स आपको मिल सकते हैं। दोस्तों, ये एक ऐसी रेमेडी है जिसे अगर आप रोजाना पीते हैं तो आपके शरीर के अंदरूनी कमजोरी, हड्डियों का दर्द, जोड़ों का दर्द, कमर दर्द, कैल्शियम की कमी, आंखों की कमजोरी, बालों का समय से पहले सफेद होना, बालों का झड़ना, गंजापन, समय से पहले बुढ़ापे का आना, दिल के रोग, डायबिटीज जैसे बीमारियों से तो आपको निजात मिलता ही है, साथ ही साथ और भी बहुत सारे रोगों से निजात दिलाता है ये रेमेडी। दोस्तों, दूध के क्या क्या फायदे हैं ये तो हम सभी जानते हैं, परंतु जब हम दूध में मखाना और khaskhas को मिला देते हैं तो इसके फायदे कितने गुना बढ़ जाते हैं इसके बारे में आप सोच भी नहीं सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज की इस रेमेडी में इसी बारे में आपको डिटेल से बताते हैं और इस रेमेडी को कैसे तैयार करना है इस बारे में भी आपको बताते हैं। तो चलिए दोस्तों, आपको बताते हैं इस रेमेडी को किस तरह तैयार करना है, साथ ही साथ बताते हैं मखाने और khaskhas के फायदे कि वो आपके शरीर और सेहत के लिए कितने फायदेमंद हैं। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं, परंतु अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और प्रेस the bell icon ताकि मेरी आने वाली वीडियोस के अपडेट्स आपको मिलते रहें। दोस्तों, लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। लाइक के मुझे कोई पैसे नहीं मिलते हैं, परंतु आपका एक लाइक मुझे देता है ढेर सारी मोटिवेशंस आप लोगों के लिए अच्छी अच्छी वीडियोस लाने के लिए। तो चलिए बताते हैं आपको इस दूध को बनाने की रेमेडी। इस रेमेडी के लिए सबसे पहले आपको लेना है मखाना। यह आपको किसी भी ग्रोसरी शॉप पर बहुत ईजिली मिल जाएगा। मखाना जिसमें कि भरपूर मात्रा में कैल्शियम, मैग्नीशियम, जिंक और कॉपर होता है। हमारे बालों के अच्छे हेल्थ के लिए मखाना बहुत ही फायदेमंद होता है और साथ ही मखाने में एंटी एजिंग तत्व होते हैं जो कि हमारे शरीर में बुढ़ापा जल्दी नहीं आने देते हैं। मखाना खाने से हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम भी अच्छा रहता है और साथ ही साथ दोस्तों, मखाने में इतना कैल्शियम होता है कि घुटनों का दर्द, हड्डियों का दर्द और ख़ास तौर पर पैरों में और पिंडलियों में जो दर्द होता है उससे राहत मिलती है। इसलिए मखाने का सेवन बहुत फायदेमंद होता है। मखाने से हमारा शुगर लेवल कंट्रोल में रहता है। हमने लेना है 10 से 12 दाने मखाने के, यानी एक छोटी कटोरी मखाने की। अगर आप चाहें तो इसे पाउडर भी बना सकते हैं या फिर इसे ऐसे ही साबुत इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों, हमारा सेकंड इंग्रेडिएंट है khaskhas, जिसे पोस्त दाना या पॉपी सीड भी कहा जाता है। दोस्तों, khaskhas के फ़ायदों के बारे में लोग अभी तक अनजान हैं, तभी उसका इस्तेमाल नहीं कर पाते हैं। दोस्तों, khaskhas हमारे शरीर की कमजोरी को दूर करता है। जिन्हें नींद ना आने की दिक्कत है, अनिद्रा की शिकायत है, उनके लिए khaskhas बहुत ही फायदेमंद होता है।
अगर khaskhas के दूध को रात को पी लिया जाए तो जो लोग नींद आने की दवाइयाँ खाते हैं उन्हें भी बिना गोलियों के ही नींद आने लगती है। इसलिए ऐसे लोगों को इस दूध के बारे में ज़रूर बताना चाहिए। khaskhas में बहुत ज़्यादा मात्रा में थायमीन, कैल्शियम और मैग्नीज होता है। साथ ही साथ इसमें होता है ओमेगा 3 फैटी एसिड, जो आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है। दोस्तों, हमें लेना है 1 चम्मच khaskhas 1 गिलास दूध के लिए। तीसरा इंग्रेडिएंट हमारा है मोटी मिश्री। हमें धागे वाली मिश्री का प्रयोग करना है, टुकड़े कटी हुई मिश्री का प्रयोग नहीं करना है। जो मोटी मिश्री आती है धागे समेत, हमें उसे ही लेना है। दूध को मीठा करने के लिए ये शरीर को ठंडक देती है, हाथ पैरों की जलन को शांत करती है मिश्री। दोस्तों, दूध में शक्कर का प्रयोग ना करके मिश्री या गुड़ का ही प्रयोग करना चाहिए। दोस्तों, अब हम लेंगे एक पैन जिसमें हम डालेंगे एक छोटा चम्मच घी। घी जैसे ही गर्म होगा आपने इसमें डाल देना है khaskhas को। हल्का सा घी में सेक लेना है khaskhas को। घी अगर आपके पास गाय का हो तो बेस्ट है, वरना आप भैंस के घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। khaskhas में से हल्की हल्की खुशबू आने लगे तब तक आपने इसे भूनना है, ज़्यादा नहीं सेकना है, बिल्कुल हल्के भूरे रंग का होने तक इसे सेकना है ताकि इसका कच्चापन दूर हो जाए। अब हम इसमें डालेंगे एक बड़ा गिलास भर के दूध। इसे हमें स्लो फ्लेम पर कम से कम 5 मिनट तक पकाना है। आप एक बार इस रेमेडी को लेकर देखिए दोस्तों, यकीन मानिए एक सप्ताह में आपको अंतर महसूस होगा। आपको खुद के शरीर में फुर्ती, ताजगी महसूस होगी, आंखों की कमजोरी दूर होगी, शरीर की कमजोरी दूर होगी। अब हम इसमें डाल देंगे 10 से 12 मखाने और स्लो फ्लेम पर चलाते हुए पकाते रहेंगे। जी हाँ दोस्तों, अगर आपको अनिद्रा की बीमारी है, नींद ना आने की बीमारी है, खास तौर पर जो लोग नींद की गोली खाते हैं तो गोलियां खाना भी बंद हो जाती है, क्योंकि जो khaskhas होती है वो अनिद्रा की शिकायत को दूर करती है, स्ट्रेस को दूर करता है ये दूध। जब आपके शरीर को पूरी मात्रा में कैल्शियम मिलेगा तो आपके शरीर के बहुत से रोग सिर्फ इस दूध को पीने से ठीक हो जाएंगे, क्योंकि दूध कैल्शियम का रिच सोर्स होता है। मखाने में भी भरपूर मात्रा में कैल्शियम होता है और khaskhas में भी भरपूर मात्रा में कैल्शियम होता है। साथ ही साथ इस दूध को पीने से आपकी इम्यूनिटी बूस्ट होगी। खासकर बीमारियों के मौसम में इस दूध को जरूर लें ताकि आप वायरल से बचे रहें। दोस्तों, अक्टूबर से लेकर फरवरी तक का महीना इस दूध को लेना बेस्ट रहता है।
जिन्हें कोलेस्ट्रॉल है, हार्ट प्रॉब्लम है, डायबिटीज़ पेशेंट हैं, वो भी इस दूध को ले सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होती है इस लेने से। जब आपका दूध उबल जाए तो उसे सिम गैस पर 5 मिनट तक के लिए पकने दें। अब हमारा दूध पक चुका है। अब हम इस दूध को अपने एक मग में या एक गिलास में छान लेंगे। गरम-गरम ही पीना है दोस्तों, इस दूध को ठंडा नहीं करना है। आपको एक सप्ताह में ही अपने शरीर में फ़र्क महसूस होने लगेगा। एक बार इसे ट्राई ज़रूर कीजिएगा दोस्तों, और कमेंट बॉक्स में अपने कमेंट ज़रूर शेयर कीजिएगा। आप कुछ पूछना चाहते हो मुझसे तो ज़रूर पूछिएगा। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। हम फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।